ये कुछ खड़े मसाले हैं दोस्तों। अदरक, लहसुन, मिर्चा का पेस्ट है, ये पचफोरन है, शक्कर है, ये हमने टमाटर काट के ले लिया है। चलो अब हम रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल Gharelu Techniques में आप सभी का स्वागत है। ये हमने पचफोरन डाल दिया है, गरम मसाले। वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना दोस्तों, लाइक करना, Subscribe करना, Share करना। वीडियो अच्छी लगे तो Comment करके ज़रूर बताना आप सभी को हमारी वीडियो कैसी लगी। आज हम तीखी मीठी chutney बनाने जा रहे हैं दोस्तों। ये मसाले को अच्छे से भून लेना है दोस्तों। हम इसमें हल्दी पाउडर, गरम मसाला, लाल मिर्च, धनिया पाउडर, आपको जितना ज़्यादा या कम बनाना है उतने हिसाब से मसाला लेना है। मसाले को ब्राउन होने तक भूनना है दोस्तों, इस तरह से। ये मसाला हमारा ब्राउन हो गया है दोस्तों। इसमें हम टमाटर डालेंगे। इसे अब हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे दोस्तों। वीडियो में नए हो दोस्तों तो Subscribe कर लेना, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लेना, जिससे हमारी आने वाली नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। अब इसमें हम नमक डालेंगे एक चम्मच, इस तरह से डाल के हम मिक्स करके फिर ढक देंगे। टमाटर हमारा जब तक अच्छे से गल नहीं जाता, अच्छे से मिक्स नहीं हो जाता, देखिए, तब तक इसे हमें पकाना है। ये टमाटर अच्छे से मिक्स हो गया दोस्तों। इसमें अब हम शक्कर डालेंगे। ये हमने शक्कर डाल दिया दोस्तों। इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसे थोड़े टाइम के लिए ढक देंगे। आप इस chutney को दोस्तों थोड़े टाइम तक भी रख सकते हो, दस दिन पंद्रह दिन। फ्रिज में रखना चाहो तो फ्रिज में रख सकते हो, नहीं तो बाहर भी ख़राब नहीं होएगी। आपको इस बात का ध्यान रखना पड़ेगा दोस्तों, धनिया नहीं डालना है दोस्तों, नहीं तो ये chutney जल्दी ख़राब हो जाएगी और ज़्यादा दिनों तक नहीं रहेगी। आप अगर एक दिन के लिए बना रहे हो दोस्तों तो धनिया डाल सकते हो। chutney बनके तैयार है दोस्तों।
देखिए हमारी chutney बन गई है। इस पर हम धनिया डाल देंगे। आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी दोस्तों, Comment करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए दोस्तों धन्यवाद।